Study with me, a learning experience.
Numerical 1. An object is falling freely under gravity. How much distance will it travel in second and third second of its journey? ये क्लिफ है, ये कंसिडर कर लेते हैं कि यहाँ से बॉल ने फ्री फॉल करना है। गिवन हमारे पास क्या है कि इनिशियल वेलोसिटी इसकी ज़ीरो है क्योंकि उस टाइम पे, अ, फ्री फॉल करना स्टार्ट करेगा, तो इनिशियल वेलोसिटी हम लोग ले लेते हैं zero metre per second. Acceleration due to gravity ज़ाहिर है जो नीचे की तरफ एक्ट कर रही है वो जी है और उसकी वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एज्यूम कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से थोड़ा सा पॉइंट्स का डेसिमल्स का आंसर आ जाता है आपके जो बुक के आंसर हैं उससे। Distance travelled in second second D two कितना होगा, यानी कि ये नहीं पूछ रहे कि बॉल एक सेकंड में कितना फर्स-, फासला तय करेगी, पूछा जा रहा है कि दूसरा सेकंड यानी पहले और दूसरे सेकंड के बीच में इसने कितना फासला तय किया है। और distance travelled in third second यानी सेकंड दो सेकंड तक जितना फासला तय कर चुका है उससे आगे जो तीसरा सेकंड है उसमें कितना फासला तय कर रहा है। याद रखें इस मौके पर हमारा टाइम ज़ीरो है और डिस्टेंस ज़ीरो है, क्योंकि स्टार्ट हो रहा है तो टाइम ज़ीरो हम ले लेते हैं और डिस्टेंस ज़ीरो ले लेते हैं। अब स्टार्ट करते हैं। सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होती है, V I T plus half A T square. तो हम देखते हैं कि पहले एक सेकंड अगर टाइम लगे तो इसमें ये बॉल कितना ट्रैवल करेगी। एस वन कह देते हैं इसको। इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो थी, टाइम एक सेकंड टाइम में कितना ट्रैवल करेगी, हाफ एक्सेलरेशन की जगह टेन जो कि जी की वैल्यू है और टाइम की जगह वन, वन सेकेंड। अब इसको सॉल्व करेंगे ये तो ज़ीरो हो जाएगा और ये हाफ मल्टीप्लाई बाय टेन फाइव हो जाएगा, और five into one is equal to five metre. तो ये डिस्टेंस जो ट्रैवल करेगी वो होगा फाइव मीटर। और ये आपका कॉन्सेप्ट के लिए समझा दूं क्योंकि टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर की एक्सेलरेशन है तो वेलोसिटी यहाँ पे कितनी हो जाएगी, ज़ीरो से स्टार्ट किया था तो एक सेकंड के अंदर टेन मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी इसकी हो जाएगी। ये हो गया हमारा पहला सेकंड, ठीक है, एक सेकंड के अंदर ही हुआ। हमें एक सेकंड नहीं चाहिए, हमें distance travelled in two seconds भी नहीं चाहिए, सेकंड सेकंड का चाहिए। तो पहले हम लोग देखेंगे कि टू सेकंड्स में कितना करती है, ठीक है। तो टू सेकंड्स में कितना करती है उसके लिए एस टू ले लेंगे, वी आई की वैल्यू वही, टाइम की वैल्यू टू, ये तो खैर ज़ीरो हो जाएगा, प्लस हाफ ए, ए की वैल्यू टेन और टू का स्क्वायर, और टू मल्टीप्लाई बाय, अ, ये टेन डिवाइड बाय टू कितना हो जाएगा फाइव, और ये टू का स्क्वायर फोर, तो five multiply by four is equal to twenty metre. तो डिस्टेंस जो दो सेकंड में यहाँ से यहाँ तक वो ट्रैवल कर रहा है वो है ट्वेंटी मीटर। और अब कॉन्सेप्चुअल के टेन मीटर पर सेकंड एक सेकंड के बाद हो गया तो अब कितना हो जाएगा ट्वेंटी मीटर पर सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट हम जाते हैं कि अगर टाइम तीन सेकंड हो तो तब कितना, अ, डिस्टेंस टोटल ट्रैवल करेगा ये, उसको हम कह देते हैं एस थ्री, और टाइम यहाँ पे डाल देते हैं थ्री सेकेंड और इधर भी टाइम थ्री डाल देते हैं। तो टेन डिवाइड बाई टू तो हो गया फाइव और ये थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, तो five multiply by nine is equal to forty five metre. यानी कि अगर फ्री फॉल पूरे तीन सेकंड का हो तो ये यहाँ से यहाँ तक फोर्टी फाइव मीटर्स के फासला तय करेगा, और तीन सेकंड बाद इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी थर्टी मीटर पर सेकंड, क्योंकि एक्सेलरेशन क्या है टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, हर सेकंड में टेन मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी बढ़ रही है।
अब यहाँ से आप देखें, अब हमारा क्वेश्चन शुरू हो रहा है जो हमें रिक्वायर्ड है कि डिस्टेंस 2 कितना होगा, यानी सेकंड सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है। अब ये देखें, एक सेकंड में तो 5 किया था, ठीक है, 2 सेकंड में कितना किया है 20, तो 20 माइनस पाँच, ट्वेंटी माइनस फाइव, तो ये वाला डिस्टेंस कितना ट्रैवल हुआ, वो हो गया 15 मीटर्स, ठीक है। और डिस्टेंस 3 यानी थर्ड सेकंड में कितना ट्रैवल हुआ, यानी 2 से यहाँ तक 3 में, तो ये देखें 45 minus 20 is equal to 25 metre.
Numerical 2। Students, इस Numerical को स्टार्ट करने से पहले ये बता दूं कि ये Numerical almost all the YouTubers या टीचर्स जो इंटरनेट पे पढ़ा रहे हैं उन्होंने गलत सिखाया है। और अ-, अभी वक्त है एस एल ओ बेस्ड एग्ज़ाम्स का, और जो बच्चा इसको सही से नहीं सॉल्व करेगा तो उसको इसमें चांस है ज़ीरो नंबर मिलेगा जो उन मेथड से सॉल्व करेंगे। और ऐसे ही सवाल ई कैट के एग्ज़ाम्स में भी आते हैं और एम डी कैट के एग्ज़ाम में भी Physics का पोर्शन होता है उसमें आते हैं। तो कॉन्सेप्ट इसके अपने क्लियर करें। तो शुरू करते हैं। Numerical number 2, a helicopter is ascending vertically at a speed of 19.65 meter per second. When it is at a height of 156.8 meter above the ground, a stone is dropped. How long does the stone take to reach the ground? बड़ा प्रैक्टिकल सवाल है। गिवन हमारे पास क्या है, एक वेलोसिटी है helicopter की जो कि ऊपर की तरफ जा रहा है 19.65 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से, यानी बड़ा तेज़ ऊपर जा रहा है। ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो उसके ऊपर लग रही होती है वो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। स्टोन जब एक हाइट, अ, जिस पे helicopter पहुंचता है 156.8 मीटर फ्रॉम द ground, वहाँ से जब उसमें पत्थर ड्रॉप किया जाता है तो पूछा जा रहा है कि वो कितने टाइम में नीचे ज़मीन पे पहुंच जाएगा वो स्टोन। तो सोल्यूशन की तरफ से आते हैं, ये helicopter है और ये ऊपर जा रहा है 19.65 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से, काफ़ी स्पीड है। और जब ये एक हाइट पे पहुंच जाता है ज़मीन से 156.8 मीटर्स, तो ये एक स्टोन बाहर रिलीज़ करता है, फेंक, अ, आराम से बाहर, अ, ड्रॉप करते हैं। अब देखें जिस टाइम पे ये स्टोन बाहर रख रहा है एंड उस टाइम पे इस स्टोन की भी helicopter के साथ साथ स्पीड क्या थी ऊपर की तरफ, 19.65 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से स्टोन इनिशियली ऊपर जा रहा था। अब जैसे ही इसको छोड़ देते हैं तो helicopter तो उसी रफ्तार से ऊपर जाता रहता है, जबकि इसकी रफ्तार भी आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाती है, लेकिन इनिशियली ये भी थोड़ी देर के लिए ऊपर जाएगा, ठीक है। एक लोकेशन पे आके इसकी स्पीड हो जाती है 0 मीटर पर सेकेंड और ये मज़ीद ऊपर जाना रुक जाता है। और ये वाला टाइम वन बहुत सारे टीचर्स ने कैलकुलेट नहीं किया हुआ, क्योंकि ओरिजिनल हाइट ये थी, फिर ये एडिशनल थोड़ा सा ऊपर गया है, तो ये वाला टाइम टी वन भी कैलकुलेट करना लाजमी है। और फिर जब स्टोन नीचे आएगा टी टू, यानी इस एडिशनल हाइट के बाद, तो तब ये वाला टी टू मेजर करेंगे और फिर इन दोनों को ऐड अप कर लेंगे, तो ये टोटल टाइम होगा जो कि स्टोन का लगना है। तो स्टार्ट करते हैं, टाइम टेकन टी वन पहले कैलकुलेट करते हैं। उसके लिए हम लोग फार्मूला यूज़ करते हैं V F is equal to V I plus A T. First equation of motion, A की जगह हम लोग जी लिख लेते हैं। वी एफ देखें इस केस में क्या है, 0 मीटर पर सेकंड। वी आई क्या था, 19.65, जी आपको पता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो V F 0, V I 19.65, G 9.8 और टी वन।
अब देखिए 19.65 को उधर ले जाएंगे तो हो जाएगा माइनस नाइनटीन पॉइंट सिक्स फाइव। अब नाइन पॉइंट एट से इसको डिवाइड करेंगे तो टी वन की वैल्यू आ जाएगी minus nineteen point six five divide by nine point eight और इससे आंसर आ जाएगा टू सेकेंड। माइनस का साइन हम लोगों ने इसलिए हटा दिया है क्योंकि टाइम इज़ ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है। तो ये टाइम की वैल्यू आ गई टी वन टू सेकेंड। अब हम लोगों ने एडिशनल हाइट एच वन मेजर करनी है जो यहाँ से ऊपर गया है, तो उसके लिए हम लोग two A S is equal to V F square minus V I square use करते हैं, क्योंकि इसमें हमारे पास सिवाय एस के यानी हाइट के बाकी सारी चीज़ें मौजूद हैं। क्यों? फाइनल वेलोसिटी क्या है? जीरो। इनिशियल वेलोसिटी क्या थी इस ड्यूरेशन में? 19.65, और एक्सेलरेशन इसके ऊपर क्या लग रही है? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो टू ए एच वन कह देते हैं हम लोग, इस हाइट को हम लोग नाम देते हैं एच वन। और अब इसके अंदर वैल्यूज डालते हैं, two multiply by acceleration nine point eight multiply by H one is equal to final velocity क्या है? जीरो। इनिशियल वेलोसिटी क्या थी? 19.65, इन दोनों का स्क्वायर ले लेते हैं तो ये आ जाता है 19.6 एच वन और 19.65 का स्क्वायर लेते हैं तो आ जाता है 386.12। अब एच वन निकालना है तो दिस डिवाइडेड बाय 19.6 हमारे पास वैल्यू आ जाएगी माइनस नाइनटीन पॉइंट सेवन, जो कि इक्विवेलेंट है 19.7 के। माइनस साइन इसलिए हटा दिए क्योंकि हाइट हमेशा पॉजिटिव ही हो सकती है, हाइट तो नेगेटिव नहीं हो सकती। तो ये हाइट भी हमारे पास आ गई 19.7। अब स्क्रीन को साफ़ करते हैं और टोटल हाइट एच हम लोगों ने मेजर करनी है यहाँ से यहाँ तक, तो वो तो बहुत आसान है। H is equal to main height जो हमारे पास गिवन थी और प्लस जो एडिशनल हाइट, तो 156.8 प्लस 19.7 इज इक्वल टू 176.5 मीटर। तो ये टोटल हमारी हाइट है और ये इधर से अब यहाँ पे फॉल करेगा तो टाइम टी टू हम लोगों ने फाइंड करना है using second equation of motion. अब इस सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में देखें, यहाँ पे जब एक दफ़ा स्टोन ऊपर से नीचे गिरना शुरू करता है तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी? 0 मीटर पर सेकेंड। तो इनिशियल वेलोसिटी 0, टाइम हमने मालूम करना है तो मेजर करते हैं, एस की जगह हम लोग हाइट लिख लेते हैं क्योंकि हाइट हम लोगों ने कैलकुलेट कर ली हुई है। तो 176.5 is equal to initial velocity multiply by time, ये 0 ही रह गया, हाफ जी टी स्क्वायर, जी की वैल्यू है 9.8 और टी टू ये हमने मालूम करना है। टी टू स्क्वायर की वैल्यू जब हमने मालूम करनी है तो 176.5 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 9.8, इसको जब रीअरेंज करके लिखते हैं इस तरह हो जाता है। और इससे टी टू स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास आ जाती है 36, दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लेंगे तो हमारे पास टी टू की वैल्यू आ जाती है 6 सेकेंड। अब आप देखें आपके पास टी वन की वैल्यू है 2 सेकेंड और फिर वापस टी टू की वैल्यू है 6 सेकेंड। तो टोटल टाइम जो हमारा लग रहा है T one plus T two is equal to two plus six is equal to eight second.
Numerical 3, a car moving at 20 meter per second crashes into a tree. ये गाड़ी है, ये क्रैश कर रही है एक ट्री के अंदर जाके, जबकि कार की स्पीड क्या थी? 20 meter per second. Find the magnitude of the average force acting on passenger of mass 70 kg in each of the following cases. यानी अंदर जो पैसेंजर है उसका मास है 40 kg। तो इसके दो पार्ट्स हैं और जो गिवन है हमें क्या है, velocity of car V I equal to 20 meter per second. अच्छा, अभी जो कार के अंदर पैसेंजर है उसकी वेलोसिटी क्या होगी, इनिशियल वेलोसिटी वो भी 20 मीटर पर सेकेंड होगी। पैसेंजर का मास है 70 kg और एवरेज फोर्स हमने मालूम करनी है दो केसेस में। और पहला केस क्या है कि जब वो क्रैश कर जाते हैं, the passenger is not wearing seat belt, seat belt नहीं पहनी थी, he is brought to rest by collision with the windshield and dashboard that last 2 millisecond. ये जब
विंड स्क्रीन से जाके टकराते हैं तो और डैशबोर्ड से भी, तो कितने टाइम में ये रुक जाते हैं? टू मिली सेकेंड में, ठीक है। टू मिली सेकेंड इसका स्टॉपिंग टाइम है, यानी डेल्टा टी। फाइनल वेलोसिटी क्या हुई इसकी पैसेंजर की? Zero metre per second. Stoppage time delta T two milli second, यानी two into ten power minus three second. Average force मालूम करनी है, एफ ए हम लिख देते हैं। तो इम्पल्स का आपको फार्मूला याद होगा, J is equal to delta P. Impulse के फार्मूले आपने अच्छी तरह याद कर लेने हैं, ये बहुत सारे Numericals में आते हैं। एक इम्पल्स का फार्मूला है J is equal to delta P, यानी impulse is equal to change in momentum, और दूसरा होता है impulse is equal to force into delta T, यानी फोर्स कितने टाइम के लिए लग रही है। अब इन दो इक्वेशन से आप ये भी कह सकते हैं delta P is equal to force into delta T. और अब आपने अगर एवरेज फोर्स निकालनी होगी तो delta P divided by delta T कर लेंगे। यहाँ तक दोनों क्वेश्चंस का स्टार्ट सिंपल होता है और ऐसे ही चलता रहता है दोनों पार्ट्स का। F average is equal to delta P divided by delta T. Delta P means change in momentum, यानी final momentum minus initial momentum. और Momentum क्या होता है? मास इंटू वेलोसिटी। तो mass into final velocity minus mass into initial velocity. Final velocity क्या है? ज़ीरो है, और पहले इनको ब्रैकेट में कर लिए, बाकी एम बार कॉमन ले लिए। तो फाइनल वेलोसिटी क्या है? ज़ीरो है। इनिशियल वेलोसिटी क्या है? ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो seventy into zero minus twenty और नीचे डेल्टा टी की value two into ten minus three. Seventy divide by two क्या हो जाएगा? थर्टी फाइव, और अंदर क्या है? माइनस ट्वेंटी। तो thirty five multiply by minus twenty ये बन जाता है माइनस सेवन हंड्रेड, और टेन पावर माइनस थ्री के ऊपर ले गए तो टेन पावर थ्री। अब minus seven into ten power five newton हम लोगों ने कर दिया, ठीक है। ये हंड्रेड जो है इसको टेन पावर टू करके ऊपर ऐड कर लिए। अब minus seven into ten power five newton लिखा हुआ है, माइनस क्यों है? क्योंकि ये ड्रैग फोर्स है, ये इसको उल्टी डायरेक्शन में negative axis Y negative X axis की तरफ इसको पुश कर रही है रोकने के लिए। तो हमारा आंसर है seven into ten power minus ten seven into ten power five newton. अभी इसके पार्ट बी की तरफ आते हैं। जब कार के अंदर पैसेंजर साइड पे एयर बैग भी लगाओ, ठीक है, तो the force due to the air bag acts for 45 millisecond bringing the passenger to rest. बाकी सवाल वैसा ही है, सिर्फ जो डेल्टा टी है इस एयर बैग की वजह से क्या है 45 मिली सेकेंड। तो सवाल उसी तरह स्टार्ट करेंगे। इनिशियल वेलोसिटी जो है हमारे पास 20 मीटर पर सेकंड है, फाइनल वेलोसिटी रुक जाता है 0 मीटर पर सेकंड हो जाती है। स्टॉपेज टाइम इसका दिया हुआ है 45 मिली सेकेंड, मिली यानी टेन पर माइनस थ्री, और एवरेज फोर्स मालूम करनी है। वही प्रोसीजर कि इम्पल्स आपको पता होनी चाहिए होती है डेल्टा पी यानी चेंज इन Momentum के बराबर, और इम्पल्स का एक और फार्मूला होता है force multiply by delta T. इन दोनों से हम लोग निकाल लेते हैं delta P is equal to force into delta T, और एवरेज फोर्स निकालनी हो तो delta P divided by delta T. अब इसमें वैल्यूज़ पुट इन करना शुरू करेंगे तो डेल्टा पी आपको पता है final momentum minus initial momentum, यानी M V F minus M V I. M common ले लिया, अंदर रह गया V F minus V I. M की वैल्यू है सेवेंटी के जी, फाइनल वेलोसिटी है ज़ीरो और इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो seventy into zero minus twenty और डेल्टा टी इस दफ़ा क्या है forty five into ten power minus three. Seventy divided by forty five से हमारे पास आ जाता है वन पॉइंट फाइव सिक्स और अंदर जीरो माइनस ट्वेंटी से माइनस ट्वेंटी, तो one point five six into minus twenty माइनस थर्टी वन पॉइंट टू और ये टेन रेज़्ड पावर थ्री। अब एक टेन इस तरफ ले जाएं डेसिमल को तो ये हो जाता है minus three point one multiply by ten power four newton. Minus क्यों है, वही बात, ड्रैग फोर्स लग रही है इसको इस साइड पे पुश कर रही है three point one into ten power four newton से।
Numerical 4. A 0.4 kg ball traveling with the speed of 15 meter per second strikes a rigid wall and rebounds elastically, यानी कोई एनर्जी लूज नहीं होती। If the ball is in contact with the wall for 0.045 seconds, what is the momentum imparted to the wall and the average force exerted on the wall? ये Numerical यूट्यूब पे लोगों ने सॉल्व तो किया हुआ है, लेकिन फार्मूला स्टार्ट कैसे किया है वो लोगों ने नहीं समझाया, मैं वो भी आपको समझाऊंगा। गिवन हमारे पास क्या है, mass of ball 0.4 kg, speed of ball 15 meter per second, time of contact with the wall delta T 0.045 second, momentum imparted to the wall delta P जो वॉल को दिया है वो मालूम करना है, और average force exerted on the wall F F मालूम करनी है। सोल्यूशन की तरफ आते हैं और ये पहला पार्ट है, ये आप देख सकते हैं वॉल है। To find momentum imparted to the wall we need to determine the change in momentum of ball during collision. तो बॉल है वो जा रही है किस Momentum के साथ, पहले वो मालूम करते हैं। इनिशियल Momentum ऑफ बॉल क्या होगा, mass multiply by velocity. Mass है 0.4 और इसकी वेलोसिटी है 15 मीटर पर सेकंड, तो ये जिस Momentum से जा रहा है वो है 6 किलोग्राम मीटर पर सेकंड। जब टकरा के आएगा तो वही नेगेटिव हो जाएगा, minus six kilogram meter per second. Final velocity of ball क्या होगी, minus six kilogram meter per second, क्योंकि रिबाउंड्स इलास्टिकली, कोई लॉस ऑफ एनर्जी नहीं होता। अब change in momentum of ball क्या है, final momentum of ball minus initial momentum of ball, यानी माइनस सिक्स में से माइनस कर देंगे प्लस सिक्स को, तो माइनस सिक्स और माइनस सिक्स हो जाएगा minus twelve kilogram meter per second. ये है change in momentum of ball. अब using law of conservation of momentum, हमें पता है कि change in momentum of wall plus change in momentum of ball, इन दोनों का सम जो है that should be equal to zero. Law of conservation of momentum ये कहते हैं। तो इससे हमें पता चला कि हमें चूँकि चाहिए क्या, momentum imparted to the wall, ठीक है, बॉल का Momentum हमें पता लग गया था, तो momentum imparted to the wall should be equal to minus time momentum change in momentum of ball, ठीक है। ये वो चीज़ है जो कि लोग समझा नहीं पाते। तो ये अगर आपको समझ आ गई तो अब इसमें आपने वैल्यूज़ पुट इन कर लेनी है। माइनस फार्मूले का ही है और डेल्टा पी ऑफ बॉल क्या निकाला था हम लोगों ने, माइनस ट्वेल्व, तो माइनस और माइनस ट्वेल्व हो जाएगा twelve kilogram meter per second. ये है पार्ट वन का answer, momentum imparted to the wall. अब आ जाते हैं दूसरे पार्ट की तरफ, average force exerted on the wall. तो इसका फार्मूला आपको याद होना चाहिए। एवरेज फोर्स का फार्मूला होता है change in momentum to the change in time. ये फार्मूला आया कैसे, मैं इसका हल्का सा आपको बताऊंगा, लेकिन पहले एक दफ़ा सॉल्व कर लें। चेंज इन Momentum हमने निकाला है यहाँ पे 12 और टाइम हमें गिवन था 0.045, तो 12 डिवाइड बाय 0.045 से हमारा आंसर आ जाता है 266.7 न्यूटन। ये है average force exerted on the wall. अब ये फार्मूला आया कैसे है, ये हल्का सा देख लें ताकि याद रहे, अगर पेपर में आपको भूल जाए तो। फार्मूला
जो एवरेज फोर्स का है एफ एफ हम लोग लिखते हैं उसको। अब इम्पल्स का फार्मूला क्या होता है, J is equal to delta P. और इम्पल्स का ही दूसरा फार्मूला आपको पता है फोर्स इंटू डेल्टा टी के फोर्स कितने टाइम के लिए लग रहा है। अब ये देखें ये और ये दोनों जे के बराबर हैं या इम्पल्स के बराबर हैं, तो इन दोनों को हम लोग इक्वल लिख सकते हैं। तो delta P equal to force into delta T हम लोगों ने लिख लिया। अब अगर इसमें से फोर्स निकालनी हो यानी एवरेज फोर्स, तो delta P divided by delta T, ये एवरेज फोर्स निकल आएगी। Numerical 5. One ball of mass 0.6 kg traveling 9 meter per second to the right collides head on elastically with the second ball of mass 3 kg traveling 8 meter per second to the left. What are their velocities after collision? ये बॉल आ रही हैं आपस में टकरा रही हैं और टकराने के बाद जिस वेलोसिटी से वापस जाती हैं वो हमें बेसिकली मालूम करना है। तो गिवन हमारे पास क्या है, मास ऑफ बॉल 1 एम वन मालूम है हमारे पास, मास ऑफ बॉल 2 एम टू मालूम है, velocity of ball 1 before collision हमें गिवन थी और velocity of ball 2 before collision भी हमें गिवन थी। मालूम हमने करना है velocity of ball 1 after collision v one और velocity of ball 2 after collision v two. इनके लिए आपको सबसे पहले ये फार्मूले रटे लगे होने चाहिए, वी वन का फार्मूला और वी टू का फार्मूला। इनको एक नज़र देखें दोनों में मुमासलत क्या है, ताकि आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में या अपने पेपर में याद करने में आसानी हो। नीचे की तरफ देखें तो दोनों में M one plus M two है, M one plus M two, M one plus M two, M one plus M two, यानी निचला पोर्शन, अ, फार्मूलों का एक जैसा है, चाहे वी वन निकालनी हो या वी टू। साथ ही यू वन और यू टू यानी जो ओरिजिनल वेलोसिटीज़ थी वो भी इसी तरह साथ में लिख लेनी है। अब जो डिफरेंस है वो वी वन के फार्मूले में M one minus M two पहले, अ, फैक्टर के ऊपर लिखा हुआ है और वी टू के फार्मूले में M one minus M two दूसरे फैक्टर के ऊपर रखा हुआ है। फिर क्या डिफरेंस है, साइन का डिफरेंस है। वी वन के अंदर पॉजिटिव साइन यूज़ हो रहा है बीच में और वी टू के अंदर नेगेटिव साइन यूज़ हो रहा है। अब देखें जिस तरह ऊपर भी हर जगह पे दो दो मास हैं, नीचे भी हर जगह दो दो मास हैं, तो अब ये जो आखिरी जगह खाली रह गई है इनकी, तो अब वी वन के फार्मूले में यहाँ पे भी कोई दो मास आने चाहिए, लेकिन अब की दफ़ा एम वन और एम टू नहीं आ रहे। वी वन के फार्मूले में दोनों एम टू के मास लिख लिए हैं और वी टू के फार्मूला में चूँकि टू का फार्मूला है लिहाजा एम वन को दो दफ़ा लिख लेंगे। तो ये बेसिकली एक याद करने का तरीका है, दो तीन दफ़ा लिखेंगे आपको याद हो जाएगा। अब इसके अंदर हम लोग वैल्यूज़ पुट इन करते हैं, तो ज़रा स्क्रीन को थोड़ा क्लियर कर लें, डेटा को ऊपर ले जाते हैं। वी वन के अंदर वैल्यूज़ पुट इन करते हैं तो एम वन की वैल्यू पॉइंट सिक्स, एम टू की पॉइंट थ्री, इसी तरह नीचे भी point six plus point three. U one की वैल्यू पहले क्या थी 9, और इधर आ जाते हैं two times M two, M two की वैल्यू क्या है पॉइंट थ्री और नीचे point six plus point three, U two की वैल्यू क्या है माइनस एट। अब इसको सॉल्व करेंगे, पॉइंट सिक्स माइनस पॉइंट थ्री से हो जाएगा point three, point six plus point three से हो जाएगा पॉइंट नाइन और ये नाइन एज इट इज़, और ये टू इंटू पॉइंट थ्री से पॉइंट सिक्स और नीचे पॉइंट नाइन, ये माइनस एट। अब इसको सॉल्व करें तो point three divided by point nine से आ जाता है पॉइंट थ्री थ्री थ्री, point six divided by point nine से आ जाता है पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स।
फर्दर सॉल्व करें, ये दोनों मल्टीप्लाई होने से 2.997 और ये दोनों मल्टीप्लाई होने से माइनस फाइव पॉइंट थ्री टू एट, क्योंकि ये माइनस का साइन है। अब 2.997 माइनस फाइव पॉइंट थ्री टू एट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाती है माइनस two point three three one metre per second. एक तो ये दिखा रहा है कि नेगेटिव का मतलब है कि ये एक्स एक्सिस पे नेगेटिव साइड पे जा रही होगी बॉल एम वन जो है। अब आ जाते हैं वी टू की तरफ, इसमें वैल्यू डालते हैं two multiply by M one, M one की वैल्यू क्या है पॉइंट सिक्स, तो पॉइंट सिक्स डालिए, नीचे point six plus point three as it is जिस तरह इस वाले के नीचे आ रहे हैं, और ये माइनस के साइन के बाद M one minus M two यानी पॉइंट सिक्स माइनस पॉइंट थ्री और M one plus M two point six plus point three. Solve करेंगे इसको, टू मल्टीप्लाई बाय पॉइंट सिक्स हो जाता है वन पॉइंट टू, नीचे आ जाता है पॉइंट नाइन, इधर आ जाता है पॉइंट सिक्स माइनस पॉइंट थ्री से पॉइंट थ्री और नीचे आ जाता है पॉइंट नाइन। अब one point two divide by point nine से आ जाता है one point three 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 into nine, point three divide by point nine से पॉइंट थ्री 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 और ये minus eight as it is. One point three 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 multiply by nine eleven point nine nine seven, जबकि माइनस, ये माइनस का साइन है, माइनस और माइनस प्लस हो जाते हैं, ये दोनों फिगर्स मल्टीप्लाई होंगे तो टू पॉइंट सिक्स सिक्स फोर और वी टू की जो टोटल वैल्यू आ जाएगी fourteen point six seven metre per second और पॉजिटिव साइन है यानी कि ये राइट साइड पे मूव कर रही होगी। Numerical 6, in a wedding, एक शादी हो रही है, एक बुलेट फायर हो जाती है at speed of 500 metre per second making an angle of 60 degree with horizontal from A K forty seven rifle. ये 60 डिग्री के एंगल पे एक बंदा जो है ए के फोर्टी सेवन रखता है और एक गोली चला देता है जो इनिशियल वेलोसिटी 500 मीटर पर सेकंड, जिसको मजल वेलोसिटी भी कहा जाता है क्योंकि मजल से निकलती है, इस पे गोली निकलती है और ज़ाहिर एक ट्रेजेक्ट्री बना के एंड पॉइंट पे कहीं पे पहुंचेगी। तो सवाल आपसे ये किया जा रहा है how high will the bullet rise, यानी मैक्सिमम हाइट क्या अचीव करेगी, what time it would take to reach the ground, total time कितना लगेगा ग्राउंड तक पहुंचने में, and how far it would go, यानी रेंज कितनी है। तो गिवन क्या है, initial velocity V naught 500 metre per second, angle theta 60 degree, acceleration due to gravity हमें पता होता है 9.8 metre per second square, maximum height मालूम करनी है, टाइम ऑफ फ्लाइट मालूम करना है और हॉरिजॉन्टल रेंज आर मालूम करनी है। तो थोड़ा सा हम लोग स्क्रीन को क्लियर करते हैं और सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। हमारे पास सबसे पहले एक रिक्वायरमेंट है हाइट। हाइट का फार्मूला आपको पता होना चाहिए, V naught square sine square theta divide by two G. Values put in करते हैं, वी नॉट फाइव हंड्रेड और उसका स्क्वायर और साइन थीटा का स्क्वायर। साइन थीटा क्या है, साइन सिक्सटी, क्योंकि एंगल क्या गिवन है सिक्सटी। साइन स्क्वायर थीटा का मतलब होता है साइन थीटा का होल स्क्वायर, साइन सिक्सटी का whole square divide by two into nine point eight. Five hundred का स्क्वायर लें तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाता है, टू हंड्रेड एंड फिफ्टी थाउजेंड। और साइन सिक्सटी की वैल्यू आपको पता है पॉइंट एट सिक्स सिक्स होती है, उसका स्क्वायर लेंगे तो हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव और नीचे आ गया नाइनटीन पॉइंट सिक्स। इसको कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे तो हमारे पास हाइट आ जाएगी nine thousand five hundred and sixty six metre. अब इससे थोड़ा ही डिफरेंस के साथ एक और फार्मूला है टाइम का। Time period equal to two V naught sine theta divided by G.
इसके अंदर वैल्यू डालेंगे वी नॉट की वैल्यू 500, साइन थीटा यानी साइन 60, और अब इसके आगे सॉल्व करेंगे तो 2 मल्टीप्लाई बाय 500 तो हो गया 1000 और साइन 60 की वैल्यू 0.866 डिवाइड बाय 9.8। इसको कैलकुलेटर की मदद से सॉल्व करेंगे तो टाइम हमारे पास आ जाएगा 88.4 सेकंड। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है हॉरिजॉन्टल रेंज हमने बतानी है कि कितनी रेंज लेगा वो बुलेट। तो रेंज का फॉर्मूला होता है V naught square sine two theta divide by g. थोड़े थोड़े डिफरेंस इन फार्मूलों में, ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना, रट्टा सही लगाना है इनका। और रेंज के अंदर 500 वेलोसिटी इनिशियल जो है 500 का square sine two theta, theta हमें पता है 60, तो साइन टू इंटू सिक्सटी और divide by nine point eight, five hundred का square two hundred and fifty thousand, sine of one twenty हो जाएगा, sine one twenty divide by nine point eight. तो साइन वन ट्वेंटी क्या है पॉइंट एट सिक्स सिक्स, जबकि टू हंड्रेड फिफ्टी थाउजेंड को नाइन पॉइंट एट से डिवाइड किया तो वो आ गया two five five one zero point two. अब इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास रेंज आ जाएगी twenty two thousand ninety two metre. अब इसको अपनी पिक्चर में डाल के देखते हैं कैसा लग रहा है। तो ये हमारे पास फाइनल शेप है, हाइट 9566 मीटर, टाइम जो लिया गोली ने वहाँ तक पहुँचने में 88.4 सेकेंड और टोटल रेंज 22,092 मीटर, इतनी दूर तक गोली चली गई है। लिहाजा शादियों के अंदर ये इस तरह की गोलियाँ चलाना बिल्कुल ठीक काम नहीं है, इनसे परहेज़ करना चाहिए। Numerical 7, द कैटापुल्ट। कैटापुल्ट क्या होती है जी? मंजनीक, जो कि पुराने ज़मानों में पत्थर शत्थर या आग के गोले फेंकने के काम आती थी, उस्मान गाजी ड्रामे में भी आ रही है। ये एक स्टोन फेंकती है 32 ग्राम का with velocity 50 metre per second at a 30 degree angle of elevation, कि 30 डिग्री के एंगल के ऊपर ये एक पत्थर लेती है, 50 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से उसको फेंकती है। ज़ाहिर है ये एक प्रोजेक्टाइल ट्रेजेक्ट्री बनाएगा और एक फाइनल डेस्टिनेशन पे अपने पहुंचेगा। तो क्वेश्चन इसमें क्या है हमारे पास, पार्ट ए है what is maximum height reached by the stone, maximum height क्या अचीव करता है, और what is the range, total distance कितना ट्रैवल करता है, how long has the stone been in air, यानी टोटल टाइम कितना इसने लिया। गिवन हमारे पास क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है, हमारे पास एंगल थीटा है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमें मालूम होती है 9.8 metre per second square, maximum height मालूम करनी है, हॉरिजॉन्टल रेंज आर मालूम करनी है और टाइम ऑफ फ्लाइट टी मालूम करनी है। तो स्क्रीन थोड़ी क्लियर करते हैं ताकि सोल्यूशन शुरू करें। हमारे पास हाइट का फार्मूला आपको मालूम है, रेंज का भी टाइम का भी, और हाइट का फार्मूला होता है V naught square sine square theta divide by two g. इनमें वैल्यूज़ बारी बारी पुट करना शुरू करें। वी नॉट के अंदर डालेंगे 50 और उसका स्क्वायर, साइन थीटा का स्क्वायर यानी साइन 30 का स्क्वायर और टू इंटू जी यानी two into nine point eight. Fifty का स्क्वायर क्या होता है 2500, साइन 30 क्या होता है पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव का स्क्वायर पॉइंट टू फाइव और two multiply by nine point eight nineteen point six. इसको कैलकुलेटर से करेंगे तो हाइट हमारे पास आ जाएगी 31.89 मीटर्स। Next is range. Range का फार्मूला होता है V naught square sine two theta divide by g. तो वी नॉट की वैल्यू हमने डाली 50 का स्क्वायर और sine two theta two into thirty, sine two into thirty, तो 50 का स्क्वायर हमारे पास क्या आ जाता है 2500, साइन टू इंटू थर्टी हो जाता है साइन 60 और नीचे nine point eight, twenty five hundred divide by nine point eight two hundred and fifty five point one zero और साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है पॉइंट एट सिक्स सिक्स। इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगी हमारे पास रेंज 220.9 मीटर। फाइनली टाइम का फार्मूला, Two V naught sine theta divide by g, यानी two multiply by five zero यानी टू मल्टीप्लाई फिफ्टी और sine thirty divide by nine point eight. तो फिफ्टी मल्टीप्लाई बाई टू तो हो गया हंड्रेड और नीचे नाइन पॉइंट एट है और साइन थर्टी की वैल्यू होती है point five. Hundred divide by nine point eight से हमारे पास आएगा, जब मल्टीप्लाई करें पॉइंट फाइव से भी तो कैलकुलेटर में देता है फाइव पॉइंट वन सेकेंड। तो थोड़ा स्क्रीन को क्लियर करते हैं, इन चीज़ों को ऊपर ले जाते हैं और इसको अपनी फिगर के अंदर ऐड करते हैं। तो ये देखें, इस कैटापुल्ट ने जब थर्टी डिग्री के एंगल पे स्टोन फेंका है तो हाइट thirty one point eight nine metre achieve किया उसने, रेंज टू ट्वेंटी मीटर और time almost five second, five point one second.
मैं वीडियो के बीच में स्टूडेंट्स को डिस्टर्ब नहीं करता कि सब्सक्राइब करें या लाइक करें, क्योंकि इससे ना सिर्फ वो डिस्टर्ब होते हैं बल्कि अपना फोकस भी लूज़ कर जाते हैं। अलबत्ता वीडियो के आखिर में ज़रूर याद करा दूं कि अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर किया करें, ये आपके उस्ताद के लिए ऑक्सीजन की हैसियत रखते हैं। खुश रहें और राब्ते में रहें।